जो इंडिविजुअल प्लांट्स हैं जिसकी मैंने बात की थी, हर एक आदमी अपने अपने घर में लगा लेता है, वो तो छोटे छोटे से प्लांट होते हैं ना, पाँच हज़ार वाट का हो गया, ज़्यादा से ज़्यादा दस हज़ार वाट का हो गया, उससे ज़्यादा तो नहीं लगा सकते। हमारे पास छतों पे इतना एरिया ही नहीं होता कि उसमें वो कोई बड़ा प्लांट लगाया जा सके। उसकी एक दूसरी तरीके से एक दरमियानी साइज़ के प्लांट भी लग जाते हैं आजकल, जिसको कम्युनिटी सोलर प्लांट कहते हैं, कि एक पूरे महल्ले ने, जैसे विहाड़ी है यहाँ पे, यहाँ पे काफ़ी सारे लैंड अभी अवेलेबल है, ओपन लैंड, उसमें आप लगा दें सोलर सेल, वहाँ से जो पावर जनरेट होगा वो कम्युनिटी में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। तो ये एक स्टेप आगे है, हुँ? लेकिन उस स्टेप से और ज़्यादा आगे चाहिए। और अगर इंडस्ट्रियल ज़रूरियात हैं, घर की ज़रूरियात तो चलो थोड़ी बहुत होती हैं, वो निकल आती हैं और वक्तन फ़वक्तन होती हैं, सारा दिन नहीं होती, सुबह होती हैं या रात को होती हैं, दिन में घर में इतनी ज़्यादा ज़रूरत एनर्जी की नहीं होती, लोग काम पे चले जाते हैं। आ, लेकिन इंडस्ट्रियल अगर ज़रूरत हो या और कोई बड़ी पैमाने पे किसी शहर को सप्लाई करना हो, तो फिर उसके लिए फिर प्लांट लगाना पड़ते हैं, वो प्लांट फिर बड़े पैमाने पे आ जाता है। ये तो इस मॉड्यूल में जो है हम PV Plants के बारे में बताएंगे कि वहाँ पे कितने कितने बड़े और क्या क्या लगे हुए हैं आजकल दुनिया के अंदर। ये बहुत बड़ी मूवमेंट है ये, आ, जो कि हत्ता कि वो लोग जो कि पूरा पूरा तेल पे डिपेंडेंट थे, जैसे कतर हुआ, सऊदी अरेबिया हुआ, उन लोगों ने इतने इतने बड़े बड़े प्लांट सोलर सेल्स के लगाने शुरू किए और उसका ये एक इन्वेस्टमेंट है फ्यूचर में। जैसे आपको मैंने बताया कि जो नॉन रिन्यूएबल है उसको नॉन रिन्यूएबल इसी वजह से कहते हैं कि कुछ दिनों में ख़त्म हो जाएंगे। तो अगर वो ख़त्म हो गया, फॉर एग्जांपल कतर के पास पहले ही ख़त्म हो गया तेल, दुबई के पास पहले ख़त्म हो गया तेल, अब उनकी एनर्जी कहाँ से आएगी? वो अभी तो ख़रीदते हैं इधर उधर से, अगर उनके अपने पास सोलर सेल प्लांट लगे हों तो फिर कोई ज़रूरत ही नहीं है, ना उसकी, ना अपने तेल की ज़रूरत है, ना कोई पराए तेल की ज़रूरत है। तो वो उसमें एक ये सोलर सेल, सोलर एनर्जी की एक एडवांटेज ये है कि उसको बहुत ही डेमोक्रेटिक सोर्स ऑफ एनर्जी कहते हैं। हर जगह सूरज आता है, हाँ, कुछ जगह थोड़ा कम आता है, कुछ जगह थोड़ा ज़्यादा आता है। मैं अभी आज बताऊंगा आपको कहाँ ज़्यादा आता है और कहाँ कम होता है पाकिस्तान के अंदर स्पेशली। तो वो है थोड़ा आगे पीछे, लेकिन तकरीबन हर जगह सूरज की एनर्जी पहुंचती है। जो इक्वेटर के पास जो कंट्रीज़ हैं ना, उनमें ज़्यादा होती है क्योंकि सूरज जो है वो उसको शुआओं को ट्रैवल कम करना पड़ता है। तो लेकिन सब जगह सूरज की रोशनी मिलती है, तो बड़ी डेमोक्रेटिक सोर्स है, उसको अगर लगा लें तो फिर हर एक का फ़ायदा हो सकता है। तो ये बड़े पैमाने पे लगाने वाली बात जो आपकी ने आप मैंने की थी ना, तो अब वो गुज़िश्ता बीस साल से ये काम चलता चला आ रहा है। मोहम्मद ये जिना वाली तो जिना पार्क वाला तो अभी दो हज़ार पंद्रह के ऐसी के आसपास की की कहानी है, लेकिन यहाँ तो बहुत पुरानी कहानी है। जो दुनिया का सबसे बड़ा आ, सोलर पावर प्लांट जो है वो इंडिया में है। ये इसकी कंस्ट्रक्शन देखें आप कहाँ से और कहाँ पहुँची। ये सैटेलाइट इमेज है, सैटेलाइट इमेज, तो आप अंदाज़ा करें कितना बड़ा पार्क होगा। 2.3 गीगावाट्स सबसे बड़ा पार्क है इस वक्त इस इस वक्त दुनिया में। लेकिन वो उससे जो नेक्स्ट है ना वो कोई इतना ज़्यादा कम नहीं है, वो 2.2 गीगावाट्स का चाइना में है। ये सिर्फ एक प्लांट के साइज़ की बात है, वरना चाइना तो पीछे धूल में छोड़ के आ जाए बाकी सारी दुनिया को। अभी मैं उसके अगर आपको नंबर बताऊं तो ये, लेकिन इतने बड़े पैमाने पे और ये कहाँ लगाया गया है, इसकी एक बड़ी आ, ऐसी कहानी है जो कि पॉलिटिकल भी है, जो कि साइंटिफिक भी है, जो कि सोशल भी है। ठीक है, अगर आप इसको बिल्कुल ही एक आइसोलेटेड जगह पे लगा देंगे ना तो फिर वहाँ से पावर ट्रांसमिट करना पड़ेगी, वो ट्रांसमिशन के लॉसेज हैं उसको ऐड करना पड़ेंगे। अगर शहर के बहुत ही करीब लगा देंगे तो शहर का जो पोल्यूशन होगा वो इसको ख़राब करेगा, तो वो शहर के ज़्यादा करीब भी नहीं लगा सकते। अगर किसी ऐसी जगह लगाएं जहाँ धूल मिट्टी वगैरह ज़्यादा होती है तो वो तो एक मा, एक माइक्रॉन ten to minus six metre उस पर धूल पड़ेगी ना तो उसकी एक फ़ीसद एफिशिएंसी कम हो जाएगी। अब वो तो एक दिन की धूल जो है वो दस माइक्रॉन होती है, तो जहाँ आज ये सोलर सेल्स जो होते हैं उन्नीस बीस परसेंट एफिशिएंसी पे चलते हैं, तो अगर थोड़ी सी गर्ज पड़ी तो उनकी एफिशिएंसी तो आधी रह जाती है। ये कहानी है जिना पार्क की जो बहावलपुर में लगा हुआ है, उसको मैं मज़ीद आपको समझाने की कोशिश करूँगा। लेकिन ये देखें कितनी बड़े बड़े प्लांट्स यहाँ पे लगे हुए हैं, two point three gigawatts, two point two gigawatts का। अब ये देखें, ये ये जो टोटल प्रोडक्शन देखें चाइना की 250 गीगावाट्स, सारे यूरोप में 210 गीगावाट टोटल एनर्जी बनती है। गीगा मतलब kilo one ten to the three, mega ten to the six, giga ten to the nine, ten to the nine watts. So two hundred and ten gigawatts of energy all over Europe. अब ये लिस्ट है कहाँ कहाँ बनती है। China number one, number one by far, बहुत ही आगे चला गया है ये इस सिलसिले में। यूनाइटेड स्टेट्स, जापान, जर्मनी, ये पीछे बहुत आने वाले हैं। पाँचवें नंबर पे इंडिया है और ये बाकी चीज़ें हैं। पाकिस्तान में भी बनती है लेकिन बहुत थोड़ी बनती है। हंड्रेड मेगावाट का प्लांट है, हंड्रेड मेगावाट का, ये ख्याल करें, हम लोग गीगावाट की बात कर रहे थे दूसरी जगह। तो इसका प्लान यही था कि इसको पूरा वन गीगावाट तक के चला जाए, इसमें और मज़ीद दस गुना इसमें बढ़ा बढ़ाने की ओरिजिनल प्लान था, जिसका इन्होंने बिडिंग भी कर दी थी कि पैसे भी आ जाएंगे, ये सब कुछ हो जाएगा, और एक कंपनी चूज़ भी कर ली थी। लेकिन मसला बहुत बड़ा क्या है ये कि ये जगह जहाँ पे है चोलिस्तान डेजर्ट में। अब डेजर्ट का तो आपको पता है वहाँ गर्द के गुबार चलते हैं, सैलाब आता है, सैलाब नहीं बल्कि तूफ़ान हनेरी जिसे कहते हैं वो आती है, तो वो तो <laughs> थोड़ी सी उस पर मिट्टी पड़ गई तो उसकी एफिशिएंसी बिल्कुल कम हो गई। हंड्रेड मेगावाट्स का प्लांट है, इसमें से इस वक्त अट्ठारह मेगावाट निकल रहे हैं, अट्ठारह मेगावाट।
अब ये नहीं है कि इनको पता नहीं था कि भाई ये यहाँ पे चोलिस्तान डेजर्ट में क्यों लगा जाए। मैंने रिपोर्टें देखी हैं जिसमें कहा गया है कि ये इसको यहाँ क्यों लगा रहे हैं, इतना इतनी इतनी एक तो गुंजाइश, ये जो जगह है ये बिल्कुल है तो सही सूरज की शुआओं के हिसाब से, लेकिन इससे बहुत बहुत बेहतर जगहें थी। लेकिन जो सबसे बेहतर जगह थी वो बलूचिस्तान में थी। लेकिन ये पॉलिटिकल कंसीडरेशंस भी होती हैं इन प्लांट्स को लगाने के लिए। तो उन्होंने कहा जी बहावलपुर में लगना है, बहावलपुर में लगा है, अब वो दस बीस फीसद की कैपेसिटी से चल रहा है, वो अट्ठारह मेगावाट बनती है यहाँ से, जबकि सौ मेगावाट का वो है। अब इसमें क्या होता है कि गरत पड़ गई तो उसको सफाई करें, कैसे करेंगे? सफाई करने के लिए पानी चाहिए। एक एक पैनल को साफ़ करने के लिए, अब ये देखें आप, ये ये इतने सारे पैनल लगे हुए हैं, ये ये जिन्ना पार्क की कहानी है। तो एक पैनल को साफ़ करने के लिए एक लीटर पानी हर दो हफ्ते में चाहिए होता है, हर दो हफ्ते में सफाई होती है। तो इसका मतलब नब्बे हज़ार गैलन दो हफ्ते के अंदर उनको पानी चाहिए। नब्बे हज़ार गैलन पानी, ये तो चोलिस्तान डेजर्ट है ना, कहाँ से आएगा पानी? हालांकि बिल्कुल बहावलपुर के पास है और बहावलपुर के इस तरफ चावल भी उगती है, गंदम भी उगता है, सब कुछ होता है, लेकिन उतना पानी फिर अगर उसमें लगा देंगे तो फिर बाकी चीज़ों के लिए पानी कहाँ कहाँ से बचेगा? वो एक बड़ी ख़तरनाक सी चीज़ है कि कहाँ तक इसकी सिलम की चलेगी। तो ये चल तो रहा है लेकिन बहुत ही मुश्किल से चल रहा है इस वक्त, और चलता रहेगा। इसमें कोई इतनी मेंटेनेंस, एक बड़ी बात ये ना, कोई इसमें मशीन तो नहीं लगी हुई, ये चलता रहेगा बीस फीसद की कैपेसिटी के ऊपर। लेकिन जो पावर निकल रही है ना इससे, इससे महंगा पावर पाकिस्तान में और कोई नहीं है। तो वो जो चीप पावर, सोलर पावर की बात कर रहे थे, वो यहाँ से नहीं आ सकता। उसके लिए प्लानिंग थोड़ी सी बहुत ही ऑनेस्टली ऑनेस्टी के साथ और बहुत ही टेक्निकल और जियो जियोलॉजिकल हिसाब से करनी पड़ती है। अगर वो जियो पॉलिटिकल होगी तो फिर बड़ी परेशानी हो जाती है। तो ये जो इस किस्म की जो प्लानिंग होती है, ये तमाम सोलर सेल्स के साथ ये ये होता है, ये कि बग़ैर इसको सोच समझ के कि कहाँ लगे और उसका एटमॉस्फेयर क्या है, इतनी वहाँ सूरज आ रहा है वहाँ पे कि नहीं, वो सब कुछ सोचना पड़ता है। वो क्या क्या सोचना पड़ता है उसको मैं नेक्स्ट मॉड्यूल में आपको बताऊँगा।